वोई थी इस सुत्रा बोलाविश वोगाइस के कॉंग्रेस थमारे में आथ हुचा करीने के वानुचे के हामेद छे कॉंग्रेस वावई वावई वाव कॉंग्रेस आमेद राहूल जी राहूल जी मलंसी केलो साहेब होँखो भाबा तभारो अपना लानिलानेता अपनी वच्जे विने आठे तारे आपने साव ब्याहाद हलावी देवनों कुपागत करिये, हमने आउकार रहे किये अबाद अपने राष्टियों उपाज्योक्स्री राहूर गांदीजी साहिब अपनी बच्चे उपस्रीचे यहने अपने जोज़ार जय गोस्ती संद्याव करिशों रहूल जी तुमागे बरो तरेक्मा वाजाव जुए रहूल जी तुमागे बरो पंग्रेस आवे छे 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 आपना सहुना लाडिला जेंदी आतुरता पुरो का प्राव जुए ने बैटा आटलो बदल समय को परमागे रहूल जी तुमागे बिननती करूछू क्या आपने सवने संभूधन करे हेली गोप्टर आमुक अजवारो होए क्यारे जोडी शके ये रहूल जी ने तरत आती बच्चे आवा माँते बिननती करूछू अशुक एलो जी, सुलांती जी, स्टेज के मैं थे कॉंग्रेस पार्टी के हमारे समनेता कॉंग्रेस पार्टी के सब हमारे कार्य करता, जो महिलाएं आई है, भाईयों और बेहनों, फ्रेस के हमारे मित्रों, जो छट्ते लोग कड़े हैं, आप सबका यहां दिल से बहुत बहुत जवादा, नमस्कार नोट कैसा है आपका, चिटे, आज मैं प्रगान मंत्री जी का भाशन सुन रहा था, किसी ने मुझे सुन नहीं रहा था, किसी ने मुझे नोट दिया, उन्होंने क्या क्या कहा, चुनाओ शुरू हुआ, तो बीजेपी के लोगों ने कहा था, देखिए, यह जो चुनाओ होगा, यह नर्मदा पे चुनाओ होगा, गुझराद की जनता में कहा, कंगریस पार्टी ने कहा, देखिए, पता नहीं आप क्या बात कर रहे हो, नर्मदा का पानी गुझराद की जनता को तो नहीं मिला, ताटा नानो पैक्ट्री में जरूर गया पाच्ता सुध्योपतियों को जरूर मिला मकर गुजरात के किसान को नर्मदा का पानी नहीं मिला बीजेपी ने एकदम जटके से राइट डांड लिया यूँ ठप कहते हैं नहीं नहीं छोड़ो छोड़ो नर्मदा छोड़ो नर्मदा छोड़ो अब हम बात करते हैं चुनाव लड़ेंगे पिछणों पर OPC पर हम चुनाव लड़ेंगे OPC मुद्दे पर ही कहें जैसे ही उन्होंने ये तहा पिछले समाज उठके कहता है भाईया पिछले 22 साल आपने हमारे ने क्या किया आपने तो कुछ नहीं किया कैसे कह रहे हो कि चुनाव हमारे लिए होगा गाड़ी में जटके से लेफ्ट टर्ण लिया इस साइड अच्छा ठीक है छोड़ो पिछलो वो छोड़ो नर्मदा वो छोड़ो चलो इस बार हम विकास के चुनाव लड़ेगी और विकास की यात्रा निगा लेगी जनता ने उनसे कहा भाईया किस विकास की बात कर रहे हो पूरा का पूरा पैसा आपने पांच-दस लोगों को दे दिया अदानी जी को आपके मित्रों को किस विकास की बात कर रहे हो और आज मोदी जी के बाशन में आदा समय कॉंग्रेस पार्टी के बारे में बाशन में कहते हैं कॉंग्रेस पार्टी को देश से मैंने गायब कर दिया अरे मोदी जी अगर आपने कॉंग्रेस पार्टी को गायब कर दिया तो आपका आदा भाशन कॉंग्रेस पार्टी के बारे में क्यों है और दूसरा आजा कॉंग्रेस पार्टी के बारे में अच्छा बहिया चुनाओ गुजरात के बविश्यका है यह जो हमारी बेहने बैठी है इनके बविश्यका है यह जो युवा बैठे हैं इनके बविश्यका है साथ परसेंट समय आज मोदी जी ने अपने भाशन में मोदी जी की बाशन सिर्फ अपनी ही बात की अपने भाशन आधा समय कॉंग्रेस पार्टी को दिया और आधा समय अपने आपको यह जो चुनाओ है यह पीजेपी के बारे में नहीं है यह कॉंग्रेस के बारे में नहीं है यह नरेंदर मौदी जी के बारे में नहीं है यह राहूल गांदी के बारे में नहीं है ये गुजरात की जनता के भविश्य के बारे में है आप मौधी जी मैं समझता हूँ कि बाइस साल के बाद आप कर नहीं सकते वो तो हमने की पिछले दो तीन महिनों में की मैं ये भी समझता हूँ कि आप गुजरात के भविश्य के बाद नहीं कर सकते हो क्यूंकि आपने इस प्रदेश को इतने जूट बोले है 15 लाख रुपे का जूट बोला किसानों को साई दाम देने का जूट बोला रोजगार दिलाने का जूट बोला कॉलिग चलवाने का जूट बोला हस्पतार में डॉक्टर लगाने का जूट बोला भी आज गुजरात आपकी बातों को मानता ही नहीं है जो आप कहते हो मोदी जी उन शब्दों में गुजरात की जंता भरोसा नहीं करती है ये सच्चाई है और आज मैं यहाँ इस जैसे मैंने ये बोला चुरो बात चुरो अभी जैसे मैंने ये बोला मुझे दुख हुआ मुझे दुख हुआ क्यूंकि मैंने सोचा कि प्रधान मंत्री जी के शब में वजन होना चाहिए और आज हमारे प्रधान मंत्री जी के शब्दों में वजन नहीं रहा क्यूं नहीं रहा मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आप से कहा पंद्रा लाक रुपे हर बैंक अकाउंट में डालूंगा पंद्रा पेसे भी नहीं मिले आपको कहा भाई और बेनो लाइन में खड़े हो जाओ सब पूरो हिंदुस्तान लाइन में खड़ा हो जाए पांचसो रुपे हजार रुपे का नोट मैंने रद्धी कर दिया काले धन के किलाब लाई है मैं आप से पुछना चाहता हूँ भाई और बेनो पास्तोर से जो चट पे खड़े हैं आपने उन लाइन में आपके सामने और आपके पीछे आपने सूट पूट वाले लोग हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों को देखा हाँ या ना आपको लाइन में करा किया और बैंक के पीछे से हिंदुस्तान के काले धन वालों ने एसी कमरे में बैठकर अपना पूरा का पूरा काला धन सफ़द कर दिया मोगी जी आपने कहा था कि चंका को युआओ को काला धन मिलेगा सरकार के पाद आएगा और हर बैंक अकाउंट में आप देंगे उनका काला धन अपने सफ़द कर दिया मगर हिंदुस्तान की एक माता को एक बहन को आपने एक निया पैसा नहीं दिलवाया नैनो पाट्री को आपने 33,000 करोर रुपे इस प्रदेश का पैसा दिया इस प्रदेश के आपने जमीन दी तिसानों की जमीन बिजली थी पानी दिया और आपने इन युगाओं को कहा था कि ताटा नैनो फैक्टरी में और ताटा नैनो जैसी हजारों फैक्टरियों में इनको रोजगार मिलेगा जितना पैसा हमने मनरेगा में डाला पूरे हिंदुस्तान में उतना पैसा नरेंद्र मोदी जी ने सिर्फ ताटा नैनो में डाला मोदी जी गुजरात की जंता सरकों पे घुमती है चलती है और गुजरात की जंता आप से पूछ रही है 33,000 करोर रुपे वाली नैनो गुजरात की सरक पे क्यूं नहीं दिखाई देती नैनो फैट्री में आज दो ताटा नैनो बनती है दिन में और ताटा नैनो फैट्री को बंद करने जा रहा है यह है गुजरात की विकाज की सच्चाई आपके जेम में से परसा निकाला उद्योग पतियों को दिया आपसे बिजली लीग, पानी लिया, जमीन लीग और आपको तीन वाइदे किये दे रोजगार दूँगा, शिंशा दूँगा, स्वास दूँगा आपने इससे ज़्यादा नहीं मंगा आज कोई थी गुजरात का युवा एंजिनियर बनना चाहता है, डॉक्टर बनना चाहता है तो उसे प्राइवेट कॉलिज में जाना पड़ता है प्राइवेट कॉलिज में उसे पहले, गुजने से पहले उसके माता पिता को 10-15 लाग रुपए देने पड़ते हैं कुमिशन में मोदी जी किस प्रकार की शिक्षा है ये जो सिरफ गुजरात के अमीर लोगों को मिल सत्वी है हिसान ने क्या गलती की इन महिलाओं ने क्या गलती की गुजरात के युबार ने क्या गलती की कि उनके 90 प्रतिशर्ट कॉलेज आपने प्राइविटाइज कर दिये और एंजिनियर बनना है, डॉक्टर बनना है तो पहले 15 लाग रुपए निकालोगा दिमार होता है कोई कैंसर होता है किजी को दिल का दोरा परता है सरकारी हस्पताल में आप जाते हैं आपको डॉक्टर नहीं मिलेगा आपको नर्स नहीं मिलेगी आपको पारमेडिकल साथ नहीं मिलेगा इलाज कराना है, प्राइविट हस्पताल में जाएए 5 तस लोगों के पास है MRI की जरूरत एक्सरे की ज़रूरत हजारों रुपए जेब से निकालिए और अगर ओपरेशन करवाना हो तो दस पंद्रा लाक रुपए जेब से निकाल के पहले हवाले करिए नहीं तो जाके मर जाईए एक लाक तीस हजार करोर रुपए नरेंद्र मोदी जी ने पिछले साथ हिंदुस्तान के दस सबसे अमीर लोगों का माद किया आने वाले समय में शे लाक करोर रुपए अरुन जेटली जी और नरेंद्र मोदी जी इनका माद करने जा रहे हैं मगर जब किसान गुजरात का किसान प्रदान मंत्री जी के सामने जाता है और कहता है प्रदान मंत्री जी आपने इन उद्योग पदियों का लाकों करोर रुपए माद किया मैं दिन भर दिन भर काम करता हूँ मेरा आप 40,000 रुपए माद कर दो 20,000 रुपए माद कर दो छोड़ो 10,000 रुपए माद कर दो तो दिनली से अरुन जेट्टी जी बोलते हैं किसानों का करजा माद करना बीजेपी की पॉलिसी नहीं है तो मैं आपको स्टेट से कॉंग्रेस पार्टी की पॉलिसी के बारे में बताना चाहता हूँ 70,000 करोल रुपया हमने करजा माद किया था किसानों का जो हमारी सरकार थी और मैं आपको इस ने इस से कहना चाहता हूँ देखो दस तका बिनना एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नौट, दस चुनाओ के दस दिन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी गुजरात में किसानों का करजा माफ करने का काम शुरू कर दियोगी कपाँच के किसानों से नरेंद मोधी जी ने कहा मेरी सरकार आएगी तो सही दाम मिलेगा मुंपली के किसानों से मोधी जी ने कहा मेरी सरकार आएगी सही दाम मिलेगा कपाँच के बारे में उन्होंने कहा चोदा सो मिलता है दो हजार मिलेगा आज गुजरात में कफास आठ सो रुपे मिलते हैं कफास में हम आपको सही दाम दिल्वाएंगे और सिर्फ सही दाम नहीं दिल्वाएंगे सीजन से पहले हम आपको बता देंगे कि इस बार गुजरात के किसान को कफास के लिए मुंपली के लिए ये दाम दिया जाएगा खत्म कहानी गैरेंटी तो गुरिस्माटी जी और जो पैसा इन्हों ने अधानी जी को दिया ताटा नैनो को दिया वो पैसा हम आपके हस्पतालों में और आपके कॉलेजिस में डालेंगे पैरिकुल आपको एक काड्ड मलेगा उस पे सजार पटेजी का नाम होगा उस काड्ड को आप सटारिय हस्पताल में ले जाना चाहे हो अप कोई भी हो मैंनो आपके लिपर बत कर रहा हूं आपको काड्ड ले जाना फार्मसी में वो कार्ट दिखा देना और जो भी आपको दवाइच चाहिए वो आपको मुफ्ट में बिल जाएगी और मैं फोकलेश अप से ही कह रहा हूँ ये देखिए गेलोटी बैटे हैं राजस्तान में इन्होंने ये काम करके दिखाया है गुजरात में हम ये काम करके दिखा देंगी सर्कारी अस्पतालों में आपको डॉक्टर दिखेंगे नर्सिस दिखेंगी पैरामेडिकल स्टाफ दिखेंगा और जो पूरा पूरा शिक्षा का फोकस प्राइबिटाइडेशन पे है पांच-टस लोगों को पूरा शिक्षा ना सिस्टम दे दिया है मौदी जी ने रुपानी जी ने उसको हम आपके लिए सर्कारी कॉलेजिस सर्कारी युनिवर्सिटी फर्स्ट क्लास दिखेंगे और उसमें आपको मुफ्ट की शिक्षा मिलेगी आखरी बार और शायद सबसे मज़ेदार बार आपने देखा होगा मौदी जी आज कल भरष्ट चार की बात नहीं करते है नोट किया आप में नोट किया होगा सब भाशनों में भरष्ट चार शब्द गायब विकास गायब ठीक है मगर भरष्टा चार शब्द गायब आपको लाइन में खड़ा किया ताले धनवालों का धन सफीन करायब राच को बारा बजे आपको शोले पिक्चर यान दिला दी गंपर सिंग टैक्स लागू किया मोदी जी ने कहा भाई और बहनो मज़ा नहीं आ रहा है मुलाओं उट से सिरफ हम आदा पैसा चीप पाए नोट बंदी की आदा पैसा इनके पास पच गया अब गंपर सिंग आएगा चाय की दुकान मैं आज सुबह चाय की दुकान के मालिक से मैं बात कर रहा था गंपर सिंग ने आपका कितना पैसा लिया मुझे कहता है रहुल जी अगर पहले सो रुपे मिलते थे आज पचास नगते हैं सुरत के कारिगरों का छोटे बिजनस वालों का मिलल साइज बिजनस वालों का दुकान तारों का धंदा बंद कर दिया हीरे जो काटते हैं उनका धंदा बंद कर दिया कप्रे जो बनाते हैं उनका धंदा बंद कर दिया सारी की सारी कंपनियां फेल हो गए और एक जादू की कंपनी चमत्ती हुई उठती है बीच में से ऐसे ये दिवाली में अनार चलता है न वैसे कंपनी उठती है अमित शा की कंपनी जै शा की कंपनी पच्चास हजार रुपै को जै शा जादा खाकर तीन महीने में असी करोर रुपै में बदल देता है अब मुझे मालूम नहीं प्रवान मंत्री ने कहा था मैं तो देश का चौकिदार बनना चाहता हूँ उनके मुझे एक शब नहीं निकलता पता नहीं क्या है अमित शा जी से ड़ते है घबराते है अमित शा जी गुजरात की सरकार का रिमोट कंट्रोल चलाते है जैसे वो रेडियो पे ट्यूनिंग होती थी न ऐसे गुमाते है रुपानी जी जंप करते है अभी उनके बारे में वार आएगा अमित शा जी के बारे में मगर मोधी जी ने अमित शा जी के बारे में जै शा जी के बारे में एक शब नहीं का पहले कहते थे ना खाऊंगा ना खाने दूंगा आख के सामने चोरी हुई है एक शब नहीं निकलता है राफाइल ममले के बारे में थोड़ी बात करना चाहता हूँ हिंदुस्तान की एरफोर्स ने 136 जहाज करी दे हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटिट को कॉंट्रैक्ट दे दिया जा रहा था हिंदुस्तान एरोनॉटिकल कंपनी सत्तर साल से हवाई जहाज बना रही हूँ नरेंद्र मोदी जाते हैं पैरिस, फ्रांस फ्रांस में उनका हवाई जहाज लैंड करता है उसी समय उनका एक उद्योग पती मित्र भी पैरिस में बैठा होता है जादू से नरेंद्र मोदी जी कॉंट्रेक्ट को बदल देते हैं 136 हवाई जहाज के बजाएं हिंदुस्तान की एरफोस 36 हवाई जहाज का कॉंट्रेक्ट त्यार करती है एच एल से कॉंट्रेक्ट छीन लिया जाता है और उनके मित्र को दिया जाता है वही मित्र जिसके उपर 45,000 करोर रुपए का कर्ज है वही मित्र जिसने पूरी जिन्दगी एक हवाईजाज नहीं बनाया हमने नरेंद्र मोधीजी से तीन सवाल पूछे नरेंद्र मोधीजी बताईए आपने ये जो नया कॉंट्राइक बदला है फ्रांस में अपने मित्र को ये जो दिया है इस कॉंट्राइक में हवाईजाज का दाम बड़ा या कम हुआ दूसरा सवाल मोधीजी हिंदुस्तान एरोलाटिकल लिमिटेट 70 साल से हवाईजाज बना रही है आपके मित्र ने जिन्दगी में हवाईजाज ने बिनाया आपके मित्र पे 45,000 करोर रुपए का तरजा है आपने किस लिए हिंदुस्तान एरोलाटिक से कॉंट्रेक्ट चीन कर इनको दिया कारण क्या था बताईए और तीसरा सवाल चाहे वो एरफोर्स हो आर्मी हो नेवी हो जब वो कुछ भी खरीगते हैं तो सरकार को कैबिनेट कॉमिटी और सिक्योरिटी से इजाज़त लेनी पड़ती है पर्मीशन लेनी पड़ती है मोधी जी जब आपने स्वायम ये निर्ने पारिस में लिया और हिंदुस्तान के डिफेंस मिनिस्टर गोवा में मच्छी की दुकान में मच्छी खरीद रहे थे तो उस निर्ने से पहले क्या आपने कैबिनेट कॉमिटी और सिक्योरिटी से इजाज़त ली थी हाँ या ना मोधी जी ने इन तीन सवालों का जवाद नहीं दिया उल्टा हर साल पार्लिमन नवंबर में खुलती है इस साल पार्लिमन बंद कर दी गए इस साल पार्लिमन गुजरात के चुनाओं के बाद खुलेगी क्यूकि नरेंद्र मोधी जी डरते हैं कि ब्षटाचार के बारे में पार्लिमन ठाउस में जैशा और राफायल ममले के बारे में चर्चा हो जाएगी तो गुजरात के चुनाओं में नरेंद्र मोधी जी साफ हो जाएंगे इसलिए उनके भाषन में आज ना ब्रश्टचार की बात होती है ना पिछले बाइस साल के विगास की ना आने वाले भविश्य की इसलिए आज उनके भाषन में सिरफ वो अपनी बात करते है और जिस पार्टी की सरकार आने वाली है उस पार्टी की बात करते हैं कॉम्रेस पार्टी यहां कारे करता है अब आप जाईए मुद्धे आपके पास है एक के बाद एक एक के बाद एक अध्यार आपके आथों में है सच्चाई ने नरेंद्र मोदी जी को और बीजेपी को घेर लिया है उससे वो निकल नहीं सकते हैं ये काम कॉंग्रेस पार्टी ने गुजरात की जन्ता ने पिछले तीन चार महिनों में कर डाला है अब आप जाईए पॉलिंग बूच पे लड़िये और गुजरात की जन्ता की सरकार बनाईए उद्योग पतियों की सरकार हटने वाली है गुजरात की सरकार आने वाली है मोदी जी के पास आज भी सब कुछ है देखिए वज़ेदार बात सुनिये गुजरात की सरकार हिंदुस्तान की सरकार आर्मी आईवी यूपी की सरकार मध्यप्रदेश राजिस्तान, चर्थिसगार, हर्याना जारकवन सब सरकारे उनके पास गुजरात का पुरा पैसा उनके पास उनके दस बंदर उद्योक पती हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोग उनके साथ कड़े हमारे पास कुछ नहीं हमारे पास सिरफ गुजरात की सच्चाई बजिये है और इसके बलपर हम चुनाव जीतने वाले है आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद शाम का समय है आपने इतने प्यार से मेरी बात तुनी इतना प्यार मुझे दिया इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जेह कैंडिडेट कैंडिडेट शिवा भाई बुरिया जी और हमारे जो बाकी कैंडिडेट हैं यहां के उन सब को जिदाईए नमस्कार जेह अपने शाहत धिले आजए आपने प्यारी शिवा भी देवाद है शाहत धिले उसे अच्छों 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 अपने तोवा लेगो अपर नेज़ा मुर्पिस भी जवाद भी जवाद प्यास को जादी भी जोगे लेगो वी जवाद है लेकाप! अजब लेकाप! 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 अजब लेकाप!